Hey guys what's up, welcome back to the new vlog. और अभी हो रहा टाइम साढ़े बारह और मैं आ चुका हूँ इधर खुले जगह पे, क्योंकि जहाँ से मैंने जर्नी स्टार्ट किया था ना, आज मैं फिर से वहीं पे आ चुका हूँ। और मेरा जो फर्स्ट व्लॉग वाला वीडियो था मैंने यहीं से स्टार्ट किया था, तो मैंने सोचा कि चलो हमने एक छोटा सा माइलस्टोन कंप्लीट कर लिया है, हमने 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिए। एंड मैंने यूट्यूब टैब कम्युनिटी के लिए भी, मतलब यूट्यूब कम्युनिटी टैब के लिए भी मैंने बहुत बार अप्लाई किया, लेकिन वो मुझे दे नहीं रहे थे, इनेबल नहीं हो रहा था। बट फाइनली वो कल रात 12 बजे इनेबल हो चुका था। मैं सोया हुआ था जस्ट, और मैंने बस ऐसे ही सो के, मतलब सो के उठा 12 बजे। मैंने सोचा कि चलो एक बार देख लेता हूँ इनेबल हुआ है कि नहीं। बट गाइस जो सरप्राइज़ हमको रात के 12 बजे मिला ना, वो मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। सो, आज का इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैंने किस तरह से 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट किए 0 टू 500, और मैंने किन किन चीज़ों का और मैंने क्या क्या ट्रिक्स अपनाए, वो सारे डिटेल में इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि मैंने किस तरह से स्टार्ट किया। और गाइस आज जो मुझे खुशी लग रहा है ना गाइस, मेरा 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट, ये जो कुछ भी है गाइस वो आप लोगों के वजह से हुआ। अगर आप लोग उतना सपोर्ट नहीं करते, मेरे वीडियोस नहीं देखते, तो आज हम ज़ीरो से 500 नहीं पहुंचे होते। सो गाइस दिल से दिल से thank you so much and I love you all of you guys, all of you.
साजते सवेरों में डूबे अंधेरों में, कैसे बिना तेरे हम शामें गुजारे। साजते सवेरों में खोए अंधेरों में, कैसे बिना तेरे हम शामें गुजारे। तुझे याद करे तो होठों पे ये मुस्कुराहट आए।
हाँ जी भैया, तो हमारे इस चैनल पे हो चुके 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट। सो मैंने सोचा कि चलो आपको मैं एक छोटा सा जो मैंने ज़ीरो से स्टार्ट किया था और अभी हम लोग आ चुके हैं 500 सब्सक्राइबर तक, जो मेरा रोड से लेके 500 तक का जर्नी मेरे यूट्यूब चैनल पे किस तरह से हुआ और मैंने किन किन बातों का ध्यान रखा और किन चीज़ों से मैं अवेयर रहा, ये सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से मैंने ज़ीरो से 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट किए। तो भैया जो मैंने सबसे पहले लिखा था ना, तो उसमें मैंने लिखा था कि I don't forget who I am and where do I belong. So मेरा ये लिखने का मतलब ये था कि इन फ्यूचर अगर मेरा चैनल आगे जाके कुछ बड़ा होता है या फिर मैं कुछ बड़ा कर देता हूँ मेरे चैनल को ग्रो, सो मैं ये चीज़ नहीं बोलना चाहता कि गाइज़ मैं कहाँ से उठा हूँ और आज कहाँ आया हूँ। क्योंकि आजकल के टाइम पे कुछ इस तरह होता है ना कि कुछ लोग ऐसे होते हैं, मतलब हमारे रिलेटिव में, जब उनके पास जॉब वगैरह नहीं होता तो वो सबसे एकदम अच्छी अच्छी बातें करते हैं, मीठी मीठी बातें करते हैं। बट जब उनका मतलब फ्यूचर में कुछ लाइफ चेंज हो जाता है या फिर जॉब वगैरह लग जाते हैं ना, तो उसके बाद वो जिस तरह पहले बात करते थे ना और जिस प्यार से जो मीठे से बात करते थे ना, तो यह चीज़ मतलब जब उनका जॉब लग जाता है या फिर कुछ अच्छा हो जाता है ना, तो वो आपको पूछते तक नहीं है। वो चीज़ मैं मेरे साथ नहीं होने देना चाहता। जैसे अगर मान लो आज मैं इतना नीचे से और मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करके अगर मेरा चैनल ग्रो कर जाता है और मैं कुछ अच्छा करता हूँ ना, तो जिस तरह मैं अभी हूँ ना, वही चीज़ मैं पहले भी मतलब वैसे ही रहना चाहता हूँ। तो इस लाइन का मेरा यही मतलब था कि कभी खुद की औकात नहीं भूलनी चाहिए, क्योंकि लॉकडाउन में सारे लोगों की अपनी अपनी औकात दिख गई थी। इसीलिए भैया दुनिया गोल है, जहाँ हो वहीं रहो, बस यही मेरा इस लाइन का मोटिव था।
और जो मैंने सेकंड लाइन में लिखा था ना,
वो चीज़ था स्टॉप एक्सपेक्टेशंस। जब मैं दस वीडियोस बना चुका था तब मैं मतलब मेरा व्यूज़ नहीं आते थे उस टाइम पे, तो मैं सोचता था कि चलो किसी बड़े क्रिएटर के पास मैं जाता हूँ जो मेरे से मतलब अच्छे सब्सक्राइबर जिनके, तो मैं सोचता था कि उनसे बातें करके फिर उनसे मतलब प्रमोट करवा लूँ चैनल, या फिर कुछ मतलब उनको कहूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोल दो, ऐसा वैसा। तो गाइज़ कोई भी अगर नया बंदा हो जो क्रिएट कर रहा है, मतलब यूट्यूब चैनल पे मतलब वीडियोस अपलोड कर रहा है, तो गाइस उसके अंदर से ना कहीं ना कहीं ऐसा लगता ही है उसको कि वो जाके किसी से प्रमोट करा दे। तो स्टार्टिंग के टाइम पे ना गाइज़ मेरे अंदर भी ना वही चीज़ था, मैं भी सोचता था कि मैं भी जाऊँ जो मेरे से बड़े क्रिएटर उनसे मिलूँ, क्योंकि मेरे आसपास मतलब थोड़े दूरों में ही बहुत सारे बड़े बड़े क्रिएटर थे। जब मेरे नए वीडियोस अपलोड करता था ना तब उन वो कमेंट करते थे और मैं सोचता था कि उनसे मिलूँ, बातें करूँ, ऐसा करके मतलब थोड़ा मेरा चैनल ग्रो कर जाए। बट जब आप छोटे क्रिएटर रहोगे ना तब आपको कोई सपोर्ट नहीं करेगा और कोई आपको देखेगा भी नहीं, ठीक है। सो आपको आपका चैनल को इम्प्रूव करने के लिए ना खुद से ही मेहनत करना पड़ेगा, तभी आप आगे बढ़ोगे, ठीक है। तो ये सेकंड लाइन मेरा था स्टॉप एक्सपेक्टेशंस, जो कि आप किसी से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो और जैसा आप चाहते हो ना गाइस वैसा होता नहीं है। इससे अच्छा है कि आप खुद के ऊपर और ज़्यादा इंप्रूवमेंट लाओ और खुद से मेहनत करो। गाइस मैंने थर्ड लाइन लिखा था, वो चीज़ था all the things I have and I happy with this. इसका मतलब ये था मेरे लिए कि मेरे पास जो कुछ भी था व्लॉगिंग करने के लिए, मेरे पास ना तो कोई एक्सटर्नल माइक था, ना अच्छा कैमरा था, था तो सिर्फ बस एक जो मेरा सैमसंग गैलेक्सी जे टू वाला फ़ोन, मैंने उसी से ही स्टार्ट करा। और मैं चाहता था कि गाइज़ मैं ज़्यादा कुछ एक्सक्यूज़ेस ना दूँ, मतलब अगर व्लॉग करना है तो करना है, मेरे अंदर वो चीज़ था, तो मेरे पास जो था मैं उसी से खुश था एंड उसी से मैंने वीडियोस बनाते गया बनाते गया। और क्या होता है कि मैं एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जो मेरी तरह नए क्रिएटर्स हैं मैं उनको भी देना चाहता हूँ कि जब वो स्टार्ट करते हैं यूट्यूब या फिर व्लॉगिंग, तो गाइज़ आपके पास जो कुछ भी है ना तो आप उसी से करो, कोई ज़रूरत नहीं है आपको अच्छा कैमरा या फिर अच्छा माइक का, आपके पास जो फ़ोन है आप उसी से कर सकते हो, जिस तरह मैंने किया। आज मैंने जब ज़ीरो से स्टार्ट किया था उस समय भी मैं सोचता था कि मैं कुछ ख़रीद लूँ अपने लिए या फिर कुछ ऐसा वैसा, तो गाइज़ मैं ख़रीद के भी क्या फ़ायदा, जब आप चलोगे ही नहीं, आपके वीडियोस चलेंगे नहीं, तो आप इतनी एक्सपेंसिव चीज़ ख़रीद के आप करोगे क्या उसका। इसीलिए अगर आप बिगिनर हो तो आपके पास जो है उससे आप स्टार्ट करो, एक ना एक दिन ज़रूर सक्सेस। और जो भैया हमारा फोर्थ नंबर का लाइन था वो था डोंट कंपेयर। ये सब सुनने में बहुत छोटा लगता है बट कहीं ना कहीं हमारे लाइफ में घुस ही जाता है। जब मैं स्टार्टिंग में था तो मैं मेरे से बड़े क्रिएटर्स के साथ में कंपेयर करता था कि गाइज़ मैं कब पहुंचूंगा उस लेवल तक, मतलब मेरे कब उतने सब्सक्राइबर हो गए, मेरे कब उतने व्यूज़ आएंगे। सो ये सब जब मैं सोचता था ना, ये सब मैं फालतू का सोचता था। तो इसी तरह बेकार का सोचना छोड़ दो और ख़ुद पे मेहनत करो, फोकस करो, एक ना एक दिन ज़रूर उसके बराबर। क्योंकि कहावत सुना है, मैंने सुना है कि दूसरों से जलने से अच्छा कि आप खुद को उनसे बेहतर बनाओ। सो यही चीज़ मैंने जब मेरे हंड्रेड सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए थे ना, तब मैंने सोचा जब मैं ज़ीरो से हंड्रेड आ सकता हूँ तो हंड्रेड से मैं फाइव हंड्रेड क्यों नहीं आ सकता। इसीलिए लोगों से कंपेयर करना छोड़ो, खुद के ऊपर ध्यान दो, खुद के वीडियोस पे ध्यान दो और इसी तरह आगे बढ़ो। गाइज़ ऊपर वाला सबको देता है, क्योंकि ऊपर वाला सबको दे दे के रखा है। तो इसी तरह अगर आप इसी तरह आगे बढ़ोगे तो एक ना एक दिन आपको भी भगवान फल देगा। सिर्फ पॉजिटिव थिंग्स रखो और आगे बढ़ो, मेरा यही कहना है। तो गाइज़ अभी भी मुझे ना मेरे फ्रेंड्स कहते हैं क्या तुम अकेले घूमते रहते हो, व्लॉग्स करते रहते हो अकेले। तो गाइज़ मुझे ना अकेले रहना बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे बातें करना बहुत पसंद है। तो यही सब मैं देखते हुए जो मेरा लास्ट और फाइव लाइन था ना, वो था take time to yourself and talk. तो इसका मतलब मैं ये था कि मुझे लोगों से मतलब अपने स्टोरी बताने में और बोलने में ना मुझे बहुत अच्छा लगता था। तो इसीलिए मैं सोचा कि चलो जो मुझे पसंद है मैं वो अपने व्लॉग्स के थ्रू लोगों को दिखाऊँ, और इस तरह से मैंने स्टार्ट करा ये व्लॉगिंग। और इन्हीं पांच लाइनों ने मुझे यहाँ तक आने में इतना ज़्यादा हेल्पफुल है, मैं मतलब इतना ज़्यादा हेल्प किया। तो जो मैंने लिखा था उनको फॉलो करते हुए मैं यहाँ तक आ चुका हूँ। इसी तरह अगर मेरी तरह जो भी क्रिएटर है, मैं उनको बोलना चाहूँगा कि अगर आप यूट्यूब पे कुछ करना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो या फिर व्लॉगिंग करना चाहते हो, तो आप भी कुछ ऐसे चीज़ें लिखो जिस जिसको आप देखोगे ना वो लिखा हुआ, तो जिससे आपके अंदर वो मोटिवेशन जागे और आप उस काम को अच्छी तरह से करो, ना किसी और के बातों पे या फिर थर्ड पर्सन क्या बोल रहा है क्या कर रहा है उस चीज़ को इग्नोर करो। उनके बातों सुनने से कोई फ़ायदा नहीं है। आपको जो पसंद है उससे बस उसी को करो। इसी तरह मैंने भी स्टार्ट किया था। और एक लास्ट चीज़ मैं कहना चाहूँगा गाइस, जितने भी मेरे घर तरफ वाले फ्रेंड्स हैं जो जो मेरे व्लॉग्स में दिखते हैं ना गाइस, मैं उनको भी बहुत बड़ा thank you बोलना चाहूँगा। अगर वो मुझे कहीं घूमने नहीं बोलते चलो यहाँ वहाँ, वो जितने कुछ भी प्लानिंग बनाते हैं ना गाइस, वो लोग मुझे समझाते कि चलो उधर चलते घूमने या फिर कहीं भी। तो गाइज़ मैं उन्हें दिल से thank you कहना चाहूँगा जो वो मुझे इतना सपोर्ट करते हैं और मेरे साथ कहीं भी हम लोग जाते घूमने तो वो मेरे साथ आते हैं। तो उनको भी मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग के वजह से हमने पाँच सौ सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिया है।
मैंने कहानियां भी सुनी है प्यार की, छिपावे तो भी ये छिपता नहीं। फिर इन आँखों में तेरे ही मैं देख लूं, मेरे सवालों का उनमें जवाब ही।
एंड आई होप गाइज आपको मेरा एक छोटा सा स्टोरी पसंद आया। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और जो जो मेरे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जो रेड वाला बटन दिख रहा है ना गाइज, उसको तोड़ो फोड़ो कुछ भी करो, but channel please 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 channel को सब्सक्राइब करो और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Thank you so much for watching. This is Rohit lifestyle vlogs. Thank you so much for watching guys.
हम लोग का चैनल पे 500 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है और तुम क्या बोलना चाहोगे बताओ।
हम बोलना चाहेंगे बहुत खुशी की बात है कि ऐसे ही तुम्हारा सब्सक्राइब आगे बढ़ते रहे और तुम्हारा फ्रेंड्स तुमको सपोर्ट करते रहे।
हम्म और बस
और डेजी को, डेजी की तरफ से भी, डेजी की तरफ से भी सपोर्ट करो है ही, डेजी को भी सपोर्ट करो। डेजी आगे देखो, आगे बाबू आगे देखो, good boy good boy good boy.
सब डेजी का ही काम कमाल है।
हम लोग का डेजी लकी है, हम सोचते हैं डेजी लकी नहीं है, बदमाश है, पर लकी है रोहित के लिए।
खोए अंधेरों में कैसे बिना तेरे हम शामें गुजारे। तुझे याद करे तो होठों पे ये मुस्कुराहट आया करे।